Welcome to MotoReviews और आज जो हम डिस्कस करेंगे BMW G310S की LAUNCHING DETAILS, सारी डिटेल इस रिव्यू में आपको मिल जाएगी। तो अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस रिव्यू में मैं सारी डिटेल दे दूंगा, इस बाइक की स्पेसिफिकेशन क्या रहेंगे, चेंजेस क्या कुछ देखने को मिलते हैं, फीचर्स क्या मिलते हैं और इसका प्राइस कितना रहेगा। तो ज़रूर आप इस रिव्यू को एंड तक देखना। इस बाइक की जो स्पेसिफिकेशन है, इंजन आपको 313 सीसी का रहेगा। पावर जो ये बाइक जनरेट करता है 33.6 bhp की पावर मिल जाएगी इसमें आपको। टॉर्क इस बाइक में आपको 28 न्यूटन मीटर का रहेगा। नंबर ऑफ गियर्स इसमें 6 रहते हैं। सीट हाइट इस बाइक की 835 mm की मिल जाती है। ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक की 220 mm की रहती है। इस बाइक का जो फ्यूल टैंक है 11 लीटर का आपको मिलता है और इस बाइक का जो वेट है 169.5 केजी का रहता है। इसकी जो फ्यूल इकोनॉमी है, एवरेज जो ये बाइक जनरेट करेगा 30 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से आपको इसकी एवरेज मिल जाएगी। टॉप स्पीड इस बाइक की 143 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से रहती है। इस बाइक का जो इंजन कूलिंग सिस्टम है लिक्विड कूल रहेगा। इस बाइक में आपको ड्यूल चैनल एबीएस रहते हैं। फ्रंट डिस्क का साइज 300 mm का रहेगा, रियर डिस्क का साइज 240 mm का मिल जाएगा। सस्पेंशन आपको फ्रंट में 41 mm अपसाइड डाउन फोक रहेंगे। रियर में solid swing arm monoshock adjustable preload देखने को मिल जाएगा। जो टायर का साइज है फ्रंट में आपको 110/80 19 इंच का रहता है। रियर टायर का साइज 150/70 17 इंच का मिल जाता है। इसमें आपको क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो आपको फ्रंट व्हील टायर है 19 इंच का मिल जाता है। Adjustable rear suspension spring preload देखने को मिल जाते हैं इसमें। इसमें आपको ड्यूल चैनल एबीएस मिलता है। लगेज रैक रहेगा इसमें और इसमें आपको विंडशील्ड देखने को मिल जाएगी। तो BS6 के अंदर क्या कुछ चेंजेस आए हैं ये मैं बता देता हूँ। इस बाइक की टेस्टिंग चल रही है फिलहाल और इसमें आपको BS6 के अंदर क्या कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ। इसमें आपको जो पावर है वो सेम रहेगी, पावर में कोई चेंज नहीं। जो सेम BS4 में पावर रहती थी BS6 में भी आपको सेम पावर मिलने वाली है। 33.6 bhp की पावर मिल जाएगी। और इसमें जो टॉर्क था BS4 में, BS6 में भी आपको सेम टॉर्क देखने को मिल जाएगा 28 न्यूटन मीटर। जो जो मेजर चेंजेस है इसमें, अब इसमें आपको एलईडी हेडलाइट देखने को मिल जाएगी। सेकंड, इसमें आपको TFT स्क्रीन 5 इंच की TFT क्लियर काफ़ी अच्छी स्क्रीन है इसकी, वो आपको अब देखने को मिल जाएगी इसमें। और थर्ड जो इसमें मेजर अपडेट रहेगा, अब इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें जो कलर्स है वो मैं बता देता हूँ, कलर्स कितने हैं। सेम BS4 में जो कलर आते थे BS6 में भी आपको सेम कलर देखने को मिल जाएंगे। शायद इसमें एक कलर एडिशन हो जाएगा, बट फिलहाल की जो इन्फॉर्मेशन है इसमें आपको तीन ही कलर देखने को मिलेंगे, racing red, दूसरा कलर पर्ल वाइट, तीसरा कलर कॉस्मिक ब्लैक देखने को मिल जाएगा। तो इसका जो प्राइस है कितना रहने वाला है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो प्राइस है तीन लाख पचास हज़ार रुपये जो बी एस फोर का प्राइस था, जो बी एस सिक्स का प्राइस है दस हज़ार रुपये इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो इसका जो अब प्राइस आपको पड़ेगा तीन लाख साठ हज़ार रुपये ex showroom, three lakh sixty thousand ex showroom इसका प्राइस पर है। इसका जो लॉन्च है फ़िलहाल, जो इसका जो लॉन्च की मेरे पास डिटेल्स हैं, इसकी जो लॉन्च जून और जुलाई में कंपनी कर देगी। तो फ़िलहाल जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपसे डिस्कस की। अगर स्टिल आपके कोई डाउट्स या कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर कमेंट करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं।